हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद कैसर और आप देख रहे हैं Study Channel. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे केंद्रीय विद्यालय संगठन यानी केवीएस में नई भर्ती के बारे में, जिसका विज्ञापन आ गया है। बहुत सारे छात्र ये पूछ रहे हैं कि ये भर्ती परमानेंट है या कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर है। इस पर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ था, उस पर काफ़ी कमेंट आया है। मैंने साफ साफ बताया था दोस्तों कि ये भर्ती कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर है। मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल बता देता हूँ, एलिजिबिलिटी क्या है, नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड करेंगे, कहाँ से आवेदन करेंगे। साथ ही साथ बात करेंगे परमानेंट वैकेंसी पर भी, कितने पद खाली हैं और कब तक ये भर्ती आ सकती है। कंप्लीट जानकारी आपको दी जाएगी, लास्ट तक बने रहिएगा। शुरुआत करेंगे कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस की भर्ती की, जिस पर मैंने डिस्कशन पिछले वीडियो में किया था। ऑफिशियल वेबसाइट ये है बरनाला दोस्तों, चंडीगढ़ का जो केवीएस है, यहाँ से वैकेंसी आई हुई है और आपको आना है वेबसाइट पर, अनाउंसमेंट में व्यू पर क्लिक करना है। उसके बाद बहुत सारी नोटिस यहाँ पर खुल जाएंगी। यहाँ पर जो छठा पॉइंट है उसके सामने डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। इस तरह का एक नोटिफिकेशन डाउनलोड होगा और यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है प्योरली कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस। यहाँ पर TGT, PGT, पीआरटी समेत बहुत सारे पदों पर भर्ती आई हुई है। तो ये पूरी भर्ती केवीएस में है, लेकिन ये कॉन्ट्रैक्ट पर है, ये कोई परमानेंट वैकेंसी नहीं है। लेकिन सैलरी इसमें अच्छी खासी होती है जब तक आपका कहीं सेटलमेंट नहीं हो पा रहा है। यदि आप यहाँ पर आवेदन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो ये चीज़ क्लियर हो गई। अब पीजीटी में किन किन विषयों की भर्ती है आप देख लीजिए। ये नोटिस मैंने अपने टेलीग्राम पर भी डाल दिया है, आप वहां से डाउनलोड करके आराम से पढ़ लीजिएगा। पीजीटी का जो एलिजिबिलिटी है यहाँ पर पीजी है, साथ ही साथ बीएड मांगा गया है। टीजीटी में आप देखेंगे तो ग्रेजुएशन में 50% नंबर, कौन कौन से विषय हैं पूरा जानकारी दिया गया है। पीआरटी में बीएलए, डीएलएड और सीटेट पेपर वन पास, साथ ही साथ और भी पद हैं, staff nurse, medical doctor, guidance counsellor, तो बहुत सारी वैकेंसीज हैं और योगा टीचर की भी भर्ती है। सबसे नीचे ये भी बताया गया है कि यदि आपके पास सीटेट नहीं है तो भी आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं पीआरटी के लिए, लेकिन प्रेफरेंस उन्हें दिया जाएगा जिनके पास सीटेट होगा। यदि कोई छात्र नहीं मिलता है इन्हें सीटेट पास, तभी ये बिना सीटेट वालों को रखेंगे। तो ये दोस्तों जो नोटिफिकेशन है आप इस वाली वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर भर्ती है। आवेदन करने के लिए चौथे पॉइंट के सामने डिटेल पर क्लिक करेंगे और इस तरह का गूगल फॉर्म आएगा और आप यहाँ से इस फॉर्म को भर लेंगे। तो ये तो हुई कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस की भर्ती के बारे में। बात करते हैं परमानेंट वैकेंसी के बारे में। तो बच्चों पढ़ाई में डाउट आते हैं तो घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है डाउटनट ऐप। बस आपको क्वेश्चन की फ़ोटो खींचना है, क्रॉप करना है और बस पाँच सेकंड में आपको उसका सोल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो अब पूछो अनलिमिटेड सवाल कभी भी और कहीं भी, चाहे आपका सवाल छठी से लेकर बारहवीं तक के हों, आईआईटी जेईई नीट का हो या CBSE board, UP board, Rajasthan या किसी अन्य स्टेट बोर्ड का हो। साथ ही साथ फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी और साइंस के सभी सवालों के जवाब यहाँ पर मिल जाएंगे। और यहाँ पर नौवीं से बारहवीं और आईआईटी जेईई नीट की ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं और लगभग सभी स्टेट के जो टॉपर हैं यहीं से पढ़ाई कर रहे हैं। तो इंस्टॉल कर लीजिए Doubtnut app, link description box में दिया गया है। मैं बात करते हैं परमानेंट वैकेंसी के बारे में। न्यूज़ आ गई है कि केंद्रीय विद्यालय में दस हज़ार तीन पद खाली हैं। पद खाली हैं तो भर्ती आनी तय है। आने वाले समय में भर्तियां देखने को मिलेंगी। तो आप लोग दोस्तों तैयारी करते रहिए, जिस भी पद के लिए आप एलिजिबल हैं, जिस विषय के लिए आप एलिजिबल हैं। खबर देख लीजिए, केंद्रीय विद्यालय संगठन यानी केवीएस के बारह सौ अड़तालीस स्कूलों में शिक्षकों के दस हज़ार तीन सौ अड़सठ पद खाली हैं। सोलह नवंबर दो हज़ार इक्कीस की रिपोर्ट के मुताबिक पच्चीस रीजन में शिक्षक, वाइस प्रिंसिपल और प्रिंसिपल को मिलाकर इतने पद खाली हैं। तो ये नवंबर दो हज़ार इक्कीस का डेटा है। अभी पदों की संख्या में और बढ़ोतरी हुई होगी और जैसे जैसे और टाइम बीतेगा नए पद इसमें जुड़ते जाएंगे। जुलाई दो हज़ार इक्कीस को TGT, PGT और पीआरटी के कुल स्वीकृत छियालीस हज़ार आठ सौ चौंसठ पदों में से नौ हज़ार दो सौ छत्तीस यानी बीस प्रतिशत पद खाली थे। उस समय सैंतीस हज़ार छः सौ अड़तालीस शिक्षक कार्यरत थे। इस तरह से पूरा डेटा दिया गया है। तो साफ है कि शिक्षकों के बहुत सारे पद रिक्त हैं और लगातार रिक्त पदों की संख्या बढ़ती जा रही है। कुछ नए केंद्रीय विद्यालय खुलने की वजह से पदों की संख्या में और ज़्यादा इजाफा हुआ है। सबसे ज़्यादा जो पद खाली हैं वो चेन्नई रीजन में हैं, हैदराबाद, फिर बेंगलुरु, कोलकाता, भुवनेश्वर, वाराणसी रीजन और आगरा रीजन में भी पद खाली हैं। तो इस तरह से परमानेंट वैकेंसीज भी आने वाले समय में देखने को मिलेगी। तो आप पढ़ाई करते रहें। कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे।